हेलो फ्रेंड्स, आज हम टेस्टी पाव भाजी बनाएंगे जो बहुत ही डिलीशियस बनेगी विदाउट अनियन गार्लिक। आधा किलो बॉयल्ड मैश पोटैटोज़ लेंगे, हुए आलू को मैश कर लेंगे पहले हम, और फिर आधा कप हम मटर, एक कप हम कैप्सिकम चॉप्ड और जिंजर जिंजर और ग्रीन चिली का पेस्ट, एक कप टमाटो प्यूरी और दो चम्मच मसाला, आधा चम्मच जीरा और राई लेंगे छोंक के लिए, और एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और धनिया का पाउडर दो चम्मच लेंगे हम। पाव भाजी मसाला दो चम्मच लेंगे हम। एक कप गोभी का फूल और एक गाजर हम नमक वाले पानी में बॉईल कर लेंगे पाँच मिनट के लिए और इसे छान लेंगे। अब जो उबल रहा है, हमने छन्नी में छान लिया है। अब इसको हम मैश कर लेंगे अच्छे से मैशर से। देखिए इसको दबा दबा के बहुत अच्छे से मैश करना है। मैश करने के बाद एकदम थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। अब हम शिमला मिर्च को और मटर को दो ग्लास पानी में बॉईल कर लेंगे नमक डाल के पाँच मिनट के लिए, और फिर दो बड़े बड़े चम्मच घी को तेल को गरम कर लेंगे। उसमें जीरा और राई डाल देंगे, अदरक और ग्रीन चिली का पेस्ट डाल लेंगे और उसको चलाने के बाद टमाटो प्यूरी भी इसमें मसाले ऐड कर लेंगे बहुत सारे, और फिर टमाटो प्यूरी को भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और फिर इसको दो मिनट चलाने के बाद हम इसको ढक देंगे। पाँच, दो, तीन, चार मिनट के लिए ढक देंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। और फिर इसमें पाव भाजी मसाला दो चम्मच डाल देंगे और इसको ढक देंगे तीन चार मिनट के लिए। बाद में इसका ढक्कन हटाएंगे हम इसको और इसमें जो हमारा जो गोभी और गाजर मैश है वो डाल देंगे। मैश हम उबले हुए आलू डाल देंगे इसमें, और फिर जो हमने पानी उबाला था मटर का इसका वो हम इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से चलाएंगे। अगेन इसको दोबारा हम फिर दो पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। वापस इसे हम पाँच मिनट के बाद खोलेंगे और सर देखिए हमारी भाजी तैयार है। सर्विंग टाइम के टाइम इस पर बटर डाल के सर्व करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, आपके सपोर्ट से मैं आगे और अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करूँगी। Please like, share and subscribe कीजिए। Thank you, धन्यवाद।